कर दो अब सब लोग को मेरे इस नए वीडियो में स्वागत है इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला में अपने ये ये इलिक्रिकल साइकर को किस तरह से चार्ज में लगाता हूं और कितना देर लगाता हूं साथ ही ये किस तरह से चार्ज होती है इसको किस तरह से चार्ज किया जाता है और ये कितने घंटे तक चार्ज करने पर ये हमारी जो एलेक्रिकल साइकल है ये फुल हो जाती है चार्ज हमारी तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा हूं कि ये हमारी बेटरी है और बेटरी बोक्स में आपको एक charger connector देखने को मिलती है इसी से मैं अपना जो ये बेटरी है इसको चार्ज करता हूं चार्जर अगर मैं आपने को दिखाऊं तो ये हमारी charger है जिसके माधियम से मैं अपने उस electrical cycle को चार्ज करता हूं इस charger में पीछे में छोड़ा से देखेगा फेन दिया गया है ताकि जो हमारे charger के अंदर में बोड है वो गरम ना हो उसको कूलिंग कर सके और हमारी जो cycle में लगने वाली है ये हमारी connector है जो कि हम इसको अभी चार्ज में लगाने वाले हैं और इसे मैं आप लोगों को दिखान हमारी जो बैटरी connector है इसे में open करके इस connector को अच्छी तरह से लगा दूगा ताकि यह हमारी ब्लूज ना हो यह हम लगा चुके हैं और अभी में इसको इस charger को बोड के माइदम से supply देने वाला हूं सप्लाइ दे चुका हूं यह आप देख सकते हमारी इस charger में रेट कलेर के लेडी जल रही है पिछे साइट में छोटा सा फेन दिया गया है जो कि हमारी इस charger को कूल करते रहेगी और रेट कलर की जो आप लेडी देख रहे हैं यह हमारी ग्रीन हो जाएगी जब हमारी यह बैटरी फूल हो जाएगी जैसे ही फूल होगी यह हमारी रेट कलर की जो एलेडी है यह ग्रीन हो जाएगी उसके बद हम इसे charger को खोल करके इसे इस cycle को हम पचास किलो मेटर तक यूज कर सकते हैं यह इसे मैं छे साथ घंटे चार्ज करूँगा ताकि मेरा यह जुशत बैटरी है वो फूल हो सुके और मैं इसको कम से कम पचास किलो मेटर तक यूज कर सको एक चाइज में आप छे साथ घंटे चार्ज की जेगा और यह आपका साइकल जो electrical cycle यह full charge हो जाएगा और एक full charge में 50 km average mileage आपको देती है और electrical cycle से ही relative वीडियो में आप लोगों के साथ सेर करता रहूँगा और next वीडियो में आप लोगों को दिखाऊँगा और बताने वाला हूँ कि मैं जैसे कि आपको बता चुका हूँ यह automatic break किस तरह से काम करती है क्या काम करती है यह सारी चीज़े में आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से बताते रहूँगा और आसा करतों कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगए अभी मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक तक दिल्ए धन्यवाद कि अज़ाइब लोगों